तो आज के नास्ता नवागत भी तैस्टी बनने वाला है क्योंकि आज के नास्ता मैं अपने बेटे के पसंद के बना रहे हूँ यह नास्ता मेरे बेटा कर बकला कौरीश और घर में रखे चीजों से तायार हो जाता है बाहर कुछ लाने के जरूरत नहीं पड़ती है इस नास्थिक उनों आप अपने बच्चे को टिपिन में बना कर दे सकते हैं कम समय में और कम चीजों में त्यार हो जाता तो देर किस बात की चलिए से हम बनाना सुरू करते हैं वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक से रो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब जरूर कर दिजेगा तो इस मजडार सी रेस्पी को बनाने के लिए सबसे पहले यहां पर जैक नोट चैनल के लिए जयतना क हान उतना चमच इसमें बे में और mandar भीवारल करें लिए लिए इसमें डू चमच ब्राइबjos की डाले मैंने में बें mocks 1 बनाली चैनल है नमक अपने टेस्ट के Кव्रडिंग या डाला लिये हैं, और अब इसमें हम डालेंगे दो चमच घी, घी के जगह पर आप यहां पर रिफाइन वाइल भी ले सकते हैं, लेकिन घी से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, और घी डालकर इसको इस तरह से हाथों से थोरी देर अच्छे से मसलना है, तो इस तरह से थोरी देर मसलें तो आटा के जो टेक्चर है बिल्कुल चेंज होने लगता है, यानि कि आटा हमारा बिल्कुल मुलायम हो जाता है, तो इससे क्या होगा जब हम कोकी बनाएंगे तो कोकी में बिल्कुल खास्ता पनाएगा, तो यह देखिए थोरी दिर मिलाने के बाद इसको हम इस तरह से मुठी से दबाएंगे तो यह बिल्कुल बंदने लगेगा मुठी में इसका मतलब इसमें मोयन अच्छे से हो गया है, तो अब इसको हम साइड में रख देंगे और इसमें हम डालेंगे प्याज, तो प्याज डालने के लिए यहां पर मैं एक मीडियम साइज के प्याज ले लिए है और इसे के साथ मेंच दो हरी मीर्च चौप करके डालने की व्याह फर अपना पर अपने अकॉर्डिTo कोॉर्डियम से इसमें डालीएंगा और बॉस्त में इनियुक्त भी चौप कर लिए है तो उसमें हम धनिया पता डाल दिये हैं, हरीमिश डाल देंगे और प्याज डाल देंगे जो अभी हम चौप किये थे और इसे डालने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चमच धनिया पाउडर धनिया पाउडर में पहले डालना भूल गई थी तो यहां पर आप धनिये पाउडर के जगा पर साबु धनिया को भी क्रेस्ट करके इसमें डाल दीजेगा तो बहुत अच्छा उससे भी टेस्ट आता है तो अब हम इन सभी चीजों को इस तरह से हाथों से मसलती हुए थोरी देर अच्छे से मिला लेंगे ताकि सभी चीज एक दुसरे के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए और इसके बाद इसमें हम डालेंगे पानी तो यहां पर आप ध्यान देजिएगा कोकी के लिए यह डो लगता है बिल्कुल अलग तरीकर से इसका डो तयार होता है यहां पर इसमें एक बार में पानी नहीं डालना थोरे थोरे पानी डालना है और इसको इस तरह से मिलाती हुए एक जगा इकठे कर लेना है यानि कि इसके डो को हाथों से मसल मसल के गुथना नहीं है जैसे रोटी के लिए हम डो लगाते हैं हाथों से मसल मसल के गुथते हैं वो इसे नहीं से करना है बस इसमें थोरा थोरा करके पानी डालना है और मिलाती हुए इसे एक जगा इकठे कर लेना है यानि कि इसके डो में इस ट्रेशनेस नहीं होना चाहिए यानि कि डो लचीला नहीं होना चाहिए बस मिलाती हुए एक जगह इसे इकठे कर लेना है और डो को टाइट रखना है और देखिए डो को मैं तोर कर दिखाती हूँ इसका आप टेक्चर देख सकते हैं तोरने के गया है तो अब इसमें से हम लोई तोर लेंगे तो यहां पर ना इसका हम बरे साइज के लोई बनाएंगे तो इस तरह से हम सभी लोई को पहले बना कर त्यार कर लेंगे और बरे साइज के लोई यहां पर इसलिए बनाए है क्योंकि कोकी के ना जो ठीकने से मोटा होता है यान इसके बाद इसको न हम तबे के उपर रखेंगे तब यहां हलका गरम है और इसके उपर रहकर इस तरह से पलटते हुए दोनों साइड हलका सेकेंगे यानि कि इस टीकी के उपर हलका सा इसपोर्ट गए उकला ने लाई यह. अब इसको ने लेंगे तो यहां पर बेलने में चपकेगा बहुतकी बेल जाता है। तो यहां पर जैसे नॉर्मल हम रोटी बेल देना है लेखिन जो थीखनेस रोटी मोता रहता है तो यह देख हैं तो जैसे बेल देखिए तो पर टाब, ऋमारग मुझा ना ज़क मिổ में जाएं तो अब इसको हम पलट लिए हैं और पलट कर इसके ऊपर हम घी लगा लेंगे तो आप यहां पर घी अवाइल जो भी पसंद करते हैं वह लगा लिजिएगा जैसे नॉर्मल फराथा बनाते हैं उस तरह से घी अवाइल लगा कर इसको दोनों साइट पलटते हुए अच्छे से सेक लेना है तो यह देखिए बहुत ही अच्छे सेख गया है इसमें गोल्डन कलर आ गया है तो जैसे नॉर्मल फराथा बनाते हैं उस तरह से से शेक लेना है तो अब इसको हम एक पलेट में निकाल लेंगे और इसी तरह से हम बांकी सबी को बना कर ट्यार कर लेंगे तो य कैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा जाहिए